Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और मेरा नंबर है nine eight double nine one two three double zero eight और हम पढ़ रहे थे information risk management, risk management, risk को मैनेज करना। और uh, हम uh, पहुंचे थे रिस्क uh, असेसमेंट में, इंफॉर्मेशन रिस्क असेसमेंट में, और हमने ये जाना था कि इंफॉर्मेशन रिस्क असेसमेंट जो कि Risk Management से डिफरेंस है। क्यों डिफरेंस है? क्योंकि Risk Management एक बहुत बड़ा एरिया है, पूरे रिस्क को मैनेज करना है, और Risk Management में एक छोटा सा स्टेप रिस्क असेसमेंट है। बहुत महत्वपूर्ण लेकिन छोटा सा स्टेप है रिस्क असेसमेंट। छोटा सा नहीं कह सकते आ, लेकिन एक पर्टिकुलर स्टेप है रिस्क असेसमेंट। लेकिन इससे पहले कि हम रिस्क असेसमेंट करें, कुछ चीज़ें तैयार होनी चाहिए, कुछ रॉ मटेरियल तैयार होना चाहिए, तभी हम रिस्क को असेस कर सकेंगे। क्या रिस्क है उसका असेसमेंट तभी कर सकते हैं कुछ रॉ मटेरियल तैयार हो। तो पहला रॉ मटेरियल ये है कि हमारे पास एसेट्स के बारे में पूरी जानकारी हो। अब एसेट्स में सबसे बड़ा एसेट्स होता है data asset, king of all assets, जो कि आज की डेट में जिसकी वजह से आप इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिटर बन रहे हो और जिसकी वजह से आप Information System Audit करोगे। तो एसेट्स को दो भागों में डिवाइड किया, इंटेंजिबल एसेट्स और टेंजिबल एसेट्स। मतलब पहले तो आपको एसेट्स पता होनी चाहिए और फिर उसके एसेट्स का क्लासिफिकेशन होगा इंटेंजिबल और टेंजिबल में। इंटेंजिबल में डेटा होगा जो किंग ऑफ ऑल एसेट्स है और सॉफ्टवेयर होगा। फिर उसके बाद टेंजिबल एसेट्स होंगे, उसमें हार्डवेयर होगा, पीपल होगा, कंप्यूटिंग फैसिलिटीज़ होंगी जहाँ पर कंप्यूटर रखा जा रहा है, ए सी वी सी ये वो सब जहाँ रखे जाते हैं, लोग होंगे, उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन होगा। इन सबको हम क्लासीफाई करेंगे। डॉक्यूमेंटेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैंने ये पहले ही बोला, कई बार डॉक्यूमेंटेशन खोने से बहुत सी चीज़ें खो जाती हैं। अगर एक फार्मूला है, जैसे फार्मूला चोरी करने की कोशिश की जाती है, वैसे वो मूवीज़ में एग्जैजरेट करके दिखा दिया जाता है, पर उससे हमें ये पता चलता है कि डॉक्यूमेंटेशन का की वैल्यू क्या है। यानी कि एक वैज्ञानिक है, पुरानी फिल्मों में ये दिखाया जाता था, वो आता था, सीक्रेसी उस टाइम पर बहुत ज़्यादा होती थी, साइंस उतनी तेज़ी से नहीं मूव कर रहा होता था कि एक टेक्नोलॉजी बनी और दूसरी टेक्नोलॉजी आ गई, पुरानी टेक्नोलॉजी ऑब्सलीट हो गई। तो यानी कि साइंटिफिक नॉलेज को बड़ी आराम से रखा जाता था। आज की डेट में तो एलॉन मस्क बोलता है कि पेटेंट होने ही नहीं चाहिए, क्योंकि पेटेंट क्या है कि डिस्कवरी के रेट को हल्का कर रहे हैं। पेटेंट किसी टाइम के लिए महत्वपूर्ण थे क्योंकि लोग उसे रखते थे, उसकी वजह से डिस्कवरी बढ़ती थी। आज की डेट में पेटेंट डिस्कवरी रोक रहे हैं। तो उसने अपनी जो कंपनी है टेस्ला की के जितने भी पेटेंट्स हैं वो ओपन सोर्स कर दी है। तो कहने का मतलब ये है कि जो डॉक्यूमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्यूमेंटेशन में पुरानी फिल्मों को देखा जाए तो पुरानी फिल्म का हीरो जो एक साइंटिस्ट आ रहा होता था विदेश से और उसके पास डॉक्यूमेंट होते थे, उन डॉक्यूमेंट को चोरी हो जाता, उस बेचारे साइंटिस्ट को मार दिया जाता था। उस डॉक्यूमेंटेशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती थी। तो थोड़ा एग्जैजरेट करके डॉक्यूमेंटेशन को समझते हैं। डॉक्यूमेंटेशन बहुत वैल्यूएबल होता है। कई ऑर्गेनाइजेशन में डॉक्यूमेंटेशन आज भी वैल्यूएबल होता है। डॉक्यूमेंटेशन उतना ज़्यादा कई जगह टॉप सीक्रेट होता है डॉक्यूमेंटेशन। आज की डेट में ई डॉक्यूमेंटेशन है, बहुत सी इंफॉर्मेशन ई डॉक्यूमेंटेशन के रूप में टॉप सीक्रेट रहती है। फाइनेंस डिपार्टमेंट की बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन वो इंपॉर्टेंट होता है, वो सीक्रेट होता है। उस इवन सर्विस टैक्स की रिटर्न्स हैं, इनकम टैक्स की रिटर्न्स हैं, उस जो है सीक्रेट होती है।
तो तो ये, ये हमने पहले क्लासीफाई किया, क्लासीफाई करने के बाद उसको फर्दर क्लासीफाई किया क्रिटिकलिटी के अनुसार, top secret, secret, confidential, sensitive और अनक्लासीफाइड करके किया। उसके बाद हमने थ्रेट्स देखे, थ्रेट्स सारे के सारे थ्रेट्स लिखे। थ्रेट्स लिखने के बाद हम स्टार्ट हो गए रिस्क असेसमेंट में। रिस्क असेसमेंट स्टार्ट करने के लिए हमने वनरेबिलिटीज़ फाइंड आउट की और लाइकलीहुड, प्रोबेबिलिटी और लाइकलीहुड असेसमेंट किया। वनरेबिलिटीज़ के बारे में हमने ये जाना, वनरेबिलिटीज़ वो होती हैं जिसे थ्रेट एक्सप्लॉइट करता है। यानी कि हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल, एक बिजार काइंड ऑफ एग्जाम्पल दिया ताकि ये ब्रेन में कमिट हो सके, मतलब आपके समझ में आ सके कि मोहल्ले में एक दादा है, वो थ्रेट है, आप वहाँ पर कमज़ोर हो, आप वनरेबल हो। अचानक मालूम पड़ा मोहल्ले का दादा महीने भर के लिए, दस साल के लिए जेल में चला गया, तो लाइकलीहुड ही नहीं है, तो कोई थ्रेट ही थ्रेट मटेरियलाइज ही नहीं होगा, वो वनरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट ही नहीं करेगा। तो इसका मतलब ये है कि रिस्क जीरो है। तो यानी कि रिस्क जो है तीन फैक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन है। पहले एसेट की क्या वैल्यू है, दूसरा अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहीं जा रहे हैं वो बहुत वैल्यूएबल एसेट है, आप जा रहे हैं तो कोई वैल्यूएबल एसेट नहीं है, मैं जा रहा हूँ तो वैल्यूएबल एसेट नहीं है। दूसरी बात क्या है, प्रोबेबिलिटी की लाइकलीहुड क्या है और वनरेबिलिटी फैक्टर क्या है। वनरेबिलिटी फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, प्रोबेबिलिटी की लाइकलीहुड से मल्टीप्लाई करेंगे और एसेट की वैल्यू मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको रिस्क आ जाएगा। मतलब एक फार्मूला बनाया गया है, ये एक आइडिया देने के लिए फार्मूला बनाया गया है। वैसे ये फार्मूला रिस्क को आप ऐसे ही नहीं कर सकते हो, मतलब रिस्क फ्यूचर का है, अनसर्टेन है, लेकिन फिर भी आप एक प्रोबेबिलिटी क्रिएट करने की कोशिश करते हो। और प्रोबेबिलिटी क्रिएट करने के लिए एक, क्योंकि अगर आप फार्मूला बनाओगे उसे कैलकुलेट करोगे तो आपका ब्रेन लगेगा, ब्रेन लगेगा तो क्या होगा कि बहुत सारी चीज़ें आप उसको सिस्टमेटाइज्ड करोगे, स्ट्रक्चर्ड करते हो करोगे। तो साइंटिफिक रैशनल वे में अगर आप लॉजिकल वे में आगे बढ़े हो तो हर चीज़ को स्ट्रक्चर्ड करते हुए चले जाते हो। तो उससे फ़ायदा क्या होगा, ये ऑर्गेनाइजेशन में एक बंदा बाहर चला गया, दूसरा बंदा आ रहा है, तो उसके सामने वो सारी चीज़ें रहेंगी और वो खट से देखेगा कि भाई ये प्रोबे इसके रिस्क प्रोबेबिलिटी ये है, तो रिस्क प्रोबेबिलिटी ये है, तो ये ये चीज़ें ज़्यादा रिस्की हैं। मतलब उसको एक पर्सपेक्टिव फोकस आ जाएगा उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन में इंस्टीट्यूशनलाइजेशन बढ़ेगा, Information Risk Management बनेगा, उसका फोकस उन सब चीज़ों में रहेगा अगर ये सारी चीज़ें डॉक्यूमेंटेड होंगी, और उससे लॉस कम होगा। ये आ, कई लोगों ने कहा है कि कितनी भी तैयारी कर लो, लेकिन ऐसा है फ्यूचर में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको संभाल सको ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ बहुत से लोगों ने कहा है कि आप तैयार तो हो जाओ, तैयार हो जाओ तो जो भी प्रॉब्लम आएगी आपकी माइंड में तैयारी रहेगी। जैसे फॉर एग्जांपल हमला होने वाला है, कोई कंट्रीज़ में हमला होने वाला है, अगर सेना तैयार है तो वो उसने सारे सिनेरियोज देखे हैं, तो वो उन इम्प्रोवाइज़ कर सकती है। वो सिनेरियोज उन लोगों को पता है, पूरी टीम को वो सिनेरियोज पता है। अगर एक पर्टिकुलर सिनेरियो हो तो पूरी टीम को पता है कि किस तरह से काम करना है, तो आपका रिस्पॉन्स अच्छा हो जाता है। तो इंफॉर्मेशन रिस्क Risk Management क्या करता है, आपके रिस्पॉन्स ऑर्गेनाइजेशन को लड़ने की क्षमता देता है, ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव करने की क्षमता देता है, ऑर्गेनाइजेशन को उसकी वीकनेसेस के बारे में बताता है, ऑर्गेनाइजेशन को उसके क्रिटिकल एसेट्स के बारे में क्रिस्टल क्लैरिटी के साथ बताता है, ऑर्गेनाइजेशन को उसके थ्रेट्स के बारे में बताता है, ऑर्गेनाइजेशन को उनकी लाइकलीहुड के बारे में बताता है। अगर सुनामी आ गई तो आपको पता है अगले दस साल तक सुनामी नहीं आनी है, या बीस साल तक नहीं आनी है, कई बार पचास साल तक नहीं आनी, लेकिन आपको पता है कि सुनामी आ गई तो ये नुकसान हो सकता है, तो अगले पचास साल में ये नुकसान हो सकता है, तो मैं क्यों ना इस चीज़ को फैक्टर करके रखूँ। अगर आग लगती है साल में एक बार या दो बार लगती है, या मोहल्ले में किसी एक घर में ए, ए, एक बार लग जाती है साल में, तो उस चीज़ को मैं अपने अंदर फैक्टर करके रखूं ताकि डिस्ट्रक्शन ना हो। तो रिस्क जो है, जो रिस्क असेसमेंट है, रिस्क असेसमेंट में सबसे पहले वनरेबिलिटी का असेसमेंट करेंगे, फिर प्रोबेबिलिटी और लाइकलीहुड का असेसमेंट करेंगे। और प्रोबेबिलिटी और लाइकलीहुड के असेसमेंट में हमने ये जाना था, क्योंकि हम Information Risk Management कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन का रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मैसिवली आगे बढ़ रही है, तो हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन कई जगह पर हमें अवेलेबल नहीं होगी। हमें हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन लाइकलीहुड की निकालने की कोशिश करनी है, लेकिन जो इन्वायरमेंटल है वो उसकी तो हमें पता चल जाएगी, फ्लड्स आते हैं, चोरी होती है, आग लगती है, सुनामी आती है, अर्थक्वेक्स आते हैं, इन सब चीज़ों की तो पता चल जाएगी। लेकिन मैं जो मैन मेड हैं, मैन मेड थ्रेट्स हैं, वो उनका हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन जानना, पैटर्न जानना वीक है। मतलब हिस्टोर ह्यूमन बीइंग कब वार करेगा, क्योंकि वो इंटेलिजेंट बंदा है, वो कब वार करेगा उसका पता नहीं। जो इस इन्वायरमेंटल थ्रेट्स हैं उसका हम एक पैटर्न बना सकते हैं, हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन बना सकते हैं, लेकिन जो मैन मेड थ्रेट्स हैं उसका हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन बनाना या पैटर्न ड्राइव करना बहुत मुश्किल है। वैसे तो आपका इन्वायरमेंटल थ्रेट्स का भी डिफ़िकल्ट है, लेकिन मैन मेड का तो डिफ़िकल्ट है ही है, मैन मेड का तो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। और पर्टिकुलरली कि कि पाँच साल में एक जनरेशन चेंज हो रही है, कंप्यूटर की जनरेशन चेंज हो जा रही है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जनरेशन चेंज हो जा रही है, तो उसमें थ्रेट्स की टाइप चेंज हो जाते हैं। तो फिर उसमें क्या है कि ह्यूमन थ्रेट्स कब मटेरियलाइज करेंगे उसके बारे में जानना डिफिकल्ट हो जाता है। लेकिन फिर भी हम एक प्रोबेबिलिटी और लाइकलीहुड असेसमेंट करते हैं। प्रोबेबिलिटी और लाइकलीहुड असेसमेंट के बिना हमारा रिस्क असेसमेंट अधूरा है। और रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं तो अनसर्टेनिटी का असेसमेंट कर रहे हैं, अनसर्टेनिटी का असेसमेंट कर रहे हैं तो लाइकलीहुड भी अनसर्टेन है, और लाइकलीहुड भी अनसर्टेन है, तो असेसमेंट तो हमें करना ही पड़ेगा। वो असेसमेंट हमें इन डेप्थ एनालिसिस देगा। अब हम चलते हैं इम्पैक्ट पर। इम्पैक्ट क्या होता है? इम्पैक्ट ये होता है कि जब थ्रेट मटेरियलाइज हो जाती है वो इम्पैक्ट होती है। थ्रेट ने वर्नेबिलिटी को एक्सप्लॉइट कर लिया तो वो इम्पैक्ट में कन्वर्ट हो जाती है। तो जब रिस्क असेसमेंट करेंगे तो इम्पैक्ट असेसमेंट भी करेंगे। इम्पैक्ट असेसमेंट की जगह इम्पैक्ट एनालिसिस कहा जाता है। इम्पैक्ट का एनालिसिस करेंगे। अगर थ्रेट सक्सेसफुल हुई, थ्रेट क्या करती है? वनरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करती है। थ्रेट अगर सक्सेसफुल हुई तो वो लॉस या हार्म क्रिएट करती है, एसेट को लॉस या एसेट का लॉस करती है या हार्म क्रिएट कर देती है, और इसी लॉस या हार्म को इम्पैक्ट कहते हैं। तो इम्पैक्ट फाइनेंशियल भी इम्पैक्ट हो सकता है, डायरेक्ट लॉस ऑफ मनी भी हो सकता है। डायरेक्ट लॉस ऑफ मनी यानी कि अचानक एक एसेट अगर मालूम पड़ा बाढ़ आ गई और मालूम पड़ा आपके डेटा या आग लग गई तो आपका बड़ा पर्टिकुलर इक्विपमेंट ख़राब हो गया, या आपका ए सी सही तरीके से काम नहीं कर रहा है तो मालूम पड़ा आपका आपके वहाँ जो सर्वर है उसमें ज़्यादा हीट निकली और आपके प्रोसेसर्स वगैरह ख़राब हो गए, या प्रोसेसर शॉर्ट सर्किट कर गए या कुछ हो गया, तो आपको फटाफट उन्हें चेंज करना पड़ेगा, तो वहाँ पर लॉस ऑफ मनी हो जाएगा। फाइनेंशियल इम्पैक्ट हो सकते हैं, जैसे हैकर जो है सेंसिटिव फाइल को चोरी कर ले। अगर मान लिया सपोज एक क्रेडिट कार्ड है, कस्टमर का क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन है, वो एक बैंक के पास होगी, तो अगर मान लिया सपोज हैकर ने उस क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन, बहुत सारे कस्टमर की इंफॉर्मेशन हैक कर ली, तो वहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। मतलब ये कई बार क्या होता है कि ए टी एम में एक्सेस कंट्रोल सही लगे होने चाहिए, क्योंकि ए टी एम से भी ये इन्फॉर्मेशन चोरी की जा सकती है। और एक बार आपने ए टी एम से इन्फॉर्मेशन चोरी कर ली तो आप क्या है उसके लॉजिकल कंट्रोल्स को वायलेट कर सकते हो, लॉजिकल कंट्रोल्स को तोड़ सकते हो, लॉजिकली ए टी एम के अंदर घुस सकते हो, फिजिकली तो नहीं घुस सकते हो, लॉजिकली घुस कर आप पैसा निकाल सकते हो। वैसे वहाँ कंट्रोल्स लगे होते हैं, टी वी कैमरा, गार्ड लगा होता है, बहुत सारी चीज़ें लगी होती हैं, जिसकी वजह से ये करना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, लेकिन एक एग्ज़ाम एक एग्ज़ाम्पल दे रहे हैं। तो इम्पैक्ट डायरेक्टली मॉनेटरी इम्पैक्ट हो सकता है, और कई बार क्या होता है डायरेक्टली मॉनेटरी इम्पैक्ट नहीं हो सकता है, जैसे ऑपरेशन डिस्टर्ब हो गया। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहा है और उसका ऑपरेशन डिस्टर्ब हो गया तो उससे क्या होता है कि रेपुटेशन का लॉस हो सकता है, और रेपुटेशन का लॉस ही नहीं हो सकता, उसके ऑपरेशन का लॉस हो सकता है, उस टाइम पर बिक्री रुक सकती है। फ्लिपकार्ट की अगर मान लिया सपोज वेबसाइट पाँच दिन के लिए बंद रही तो एक दिन का अगर मान लिया सपोज उनकी सेल्स दस करोड़ रुपया है तो पाँच दिन की पचास करोड़ रुपए की सेल्स ये चलेगी। इसके अलावा कस्टमर के सामने उसकी बेइज्जती अलग हुई, उन्होंने कहा जी फ्लिपकार्ट में तो जो हैक हो गया था। तो फ्लिपकार्ट की जो रेपुटेशन है या पर्टिकुलर अमेज़ोन की रेपुटेशन है या दूसरी कंपनीज़ की रेपुटेशन है, उस पर असर आ सकता है। और कई बार क्या होता है कि हैकर कोई हैकिंग करता है और उसके बाद इंटरनेट में पब्लिश कर देता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक बैंक है, बैंक में या अगर पर्टिकुलरली आप एक मेडिकल कंपनी हो, तो अगर आप एक मेडिकल कंपनी हो और आपके वहाँ क्या हो रहा है, रिसर्च हो रही है और आदमियों का मेरा डेटा है, मेरे डी एन ए की का सैंपल उन्होंने लिया हुआ और मेरी एज, डेट, प्लेस सब पता है और मेरे अंदर कोई हेरिडिटी की हेरिडिटी बीमारी है। अब हैकर ने हैक किया और उसके बाद पूरी दुनिया को रिलीज़ कर दिया। हैकर ने कहा जी ऐसा है कि ये ये इन्फॉर्मेशन है और उसमें ये पता चल गया Chandra Shekhar बरोला को ये प्रॉब्लम थी, यानी कि मालूम पड़ा या किसी व्यक्ति को ये प्रॉब्लम थी, उसकी शादी टूट गई या उसको सोसाइटी में उसको प्रॉब्लम होने लगी, उसकी वजह से उसको <clears throat> पता चला कि मेरे बारे में ये पर्टिकुलर चीज़ें सारी लोगों को पता है। तो उसमें क्या होता है कि ऑर्गेनाइज उसमें ऑर्गेनाइजेशन के रेपुटेशन पर लॉस होता है, ना केवल रेपुटेशन पर लॉस होता है, मैं जो हूँगा हैकर तो चला गया, गायब हो गया, वो तो लॉजिकली अचानक घुसा और लॉजिकली उसने बिना डिजिटल फुटप्रिंट दिए हुए गायब हो गया, कंपनी रहेगी, मैं कंपनी पर मानहानि का दावा करूँगा, लॉस ऑफ रेपुटेशन का दावा कर दूंगा। और फॉरेन कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा होता है। और लॉस ऑफ रेपुटेशन क्या हुआ, मेरा डेटा गायब हो गया, पर्टिकुलर डेटा गायब हो गया। तो डेटा की क्या वैल्यू है आप ये समझ रहे हो कि लॉस ऑफ रेपुटेशन हुआ और मालूम पड़ा पचास लोगों ने लॉस ऑफ रेपुटेशन के लिए अपना कोर्ट में केस कर दिया, पैसे भी देने पड़ रहे हैं और रेपुटेशन का भी लॉस हुआ। कंपनी कई बार इन चक्करों में बैंकरप्ट हो जाती है। आजकल कंपनी रेपुटेशन पर ज़्यादा चलती है, वो बैंकरप्ट जल्दी हो जाती है, पर्टिकुलरली जो डिजिटल कंपनीज हैं और पर्टिकुलरली डेवलप्ड कंट्रीज़ में, वहाँ पर इन सब चीज़ों को बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि वह वो देश जागरूक देश है। तो वहाँ पर आपको इम्पैक्ट एनालिसिस अच्छी तरीके से करना पड़ेगा और Information Risk Management वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे वहाँ भी वो कंपनी जो इंडिया में जो सर्विस सेक्टर में कंपनी है उनके लिए Information Risk Management बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी कंपनी रेपुटेशन पर काम करती है, जनरली हर कंपनी कुछ ना कुछ रेपुटेशन बनाती है, पर कई कंपनी जैसे कि लॉयर फर्म्स है उनकी एक पर्टिकुलर रेपुटेशन होती है, I T companies है उनकी एक रेपुटेशन होती है। I T company में ही मालूम पड़ा कुछ गड़बड़ हो गया तो वो I T company की क्या वैल्यू है आप ये समझ सकते हैं। अब इम्पैक्ट के बारे में हमारी स्टडी में एक रिस्क मैट्रिक्स दिया हुआ है और रिस्क मैट्रिक्स में चार चीज़ें बताई गई हैं कि मतलब पहली बताया गया जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट है। आपका जजमेंट जब आप रिस्क असेस रिस्क असेसमेंट कर रहे होगे, Risk Management प्रोसेस के थ्रू गुजर रहे होगे और उसमें रिस्क असेसमेंट कर रहे होगे तो यहाँ पर आप गलती कर सकते हो। लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट का मतलब ये है का क्लासिकल एग्जाम एग्जाम्पल है फुजिकामा का डिज़ास्टर। फुजिकामा के डिज़ास्टर में क्या हुआ, लो प्रोबेबिलिटी थी, सुनामी आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन एक बार सुनामी आ गई तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो गया।
तो आप जब रिस्क असेसमेंट करोगे, हाई प्रोबेबिलिटी हाई इंपैक्ट है तो कोई दिक्कत नहीं, हाई प्रोबेबिलिटी और हाई इंपैक्ट होगा तो आप सजग रहोगे कि भाई ऐसा है, फ्लड्स आते रहते हैं यहाँ पर तो, और यहाँ इसका इम्पैक्ट भी हाई होता है, तो आप सोचोगे चोरी बहुत ज़्यादा होती है तो उसके बारे में आप सोचोगे। लो प्रोबेबिलिटी लो इम्पैक्ट है तो आप कहोगे ठीक है प्रोबेबिलिटी भी है, इम्पैक्ट भी लो है, कुछ कुछ चोरी हो जाती है थोड़ा बहुत सामान और कभी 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 होता है। या हाई प्रोबेबिलिटी लो इम्पैक्ट है तब भी तब आप उसे कंट्रोल करने की कोशिश करोगे, प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है लेकिन इम्पैक्ट लो है। हाई प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट होगा तो आप बिल्कुल कान खड़े हो जाएंगे, आप ये सोचोगे इसको मैं मैनेज करूंगा, उसको मैनेज को ठीक तरीके से करने की कोशिश करोगे, लेकिन एक जगह पर गड़बड़ी हो जाती है और वो जो वो है लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट। किसी चीज़ की होने की प्रोबेबिलिटी बहुत लो है लेकिन इम्पैक्ट बहुत हाई है, तो वहाँ पर जनरली जो लोग हैं वो फोकस नहीं कर पाते हैं, और फोकस नहीं कर पाते हैं तो अचानक हाई इम्पैक्ट होता है। अचानक मालूम पड़ा दस साल में कुछ नहीं हुआ, दसवें साल में अचानक कंपनी की कंपनी गायब हो गई। और क्यों गायब हो गई? लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट की वजह से गायब हो गई। तो लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट के बारे में आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। हाई प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट कोई दिक्कत नहीं, आप ध्यान दोगे ही दोगे। लो प्रोबेबिलिटी लो इम्पैक्ट में ध्यान दो न दो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। हाई प्रोबेबिलिटी लो इम्पैक्ट में जनरली आप ध्यान दोगे, हाई प्रोबेबिलिटी है, ज़्यादा चोरी होती है, आ, लेकिन चोरी क्या होता है, छोटे छोटे सामान चोरी हो जाता है। तो हाई प्रोबेबिलिटी लो इम्पैक्ट में आप ध्यान दोगे, आस पड़ोस मोहल्ले में चोरी हो जाती है, छोटे छोटे सामान के चोर हैं वो हैं। डेटा सेंटर के आएंगे तो वो क्या चुराएंगे, कुछ भी तो नहीं चुराएंगे, डेटा सेंटर के अंदर नहीं चुरा सकते हैं, या कैमरेज लगे, ये लगे, सिक्योरिटी लगे, लेकिन बाहर इसकी बाहर कोई चीज़ चुरा सकते हैं, छोटी मोटी चीज़ें चुरा सकते हैं। छोट तो low high probability low impact है, तो आप उसे मिटिगेट करने की कोशिश करोगे, लेकिन लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट बहुत से केसेस में छूट जाता है। आप अच्छा Risk Management होगा तो वहाँ पर लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट के बारे में सोचोगे। हाई इम्पैक्ट मतलब ज़्यादा वैल्यू का वो है, करोड़ों रुपए का, दस साल में एक बार इवेंट हुआ, थ्रेट आया, या बीस साल में एक बार आया, लेकिन आ, आने के बाद उसने मज़ा कर दिया कंपनी का, मतलब कंपनी को गायब कर दिया। तो ये लो प्रोबेबिलिटी हाई इम्पैक्ट है। तो इम्पैक्ट एनालिसिस में इस चीज़ को सोचना समझना बहुत ज़रूरी है। अब हमने थ्रेट्स भी देख ली, वनरेबिलिटीज़ भी, एसेट को क्लासीफाई भी कर दिया। आ, उसके बाद क्या है, उसको कॉन्फिडेंस क्रिटिकल वैल्यू के अनुसार क्लासीफाई कर लिया, कॉन्फिडेंशियल है, टॉप सीक्रेट है, सीक्रेट है, कॉन्फिडेंशियल है, आ, या सेंसिटिव है, अनक्लासीफाइड है, आपने उसे क्लासीफाई भी कर दिया, थ्रेट्स भी निकाल दिए। उसके बाद आप Risk Management पर रिस्क असेसमेंट की तरफ बढ़ गए। रिस्क असेसमेंट में आपने रिस्क असेस किया कि रॉ मटेरियल आपके सामने है, वनरेबिलिटीज़ देखी और उसके बाद लाइकलीहुड देखा और फिर इम्पैक्ट एनालिसिस किया। आपने एसेट की वैल्यू को वनरेबिलिटी के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, लाइकलीहुड की प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया और रिस्क की वैल्यू निकाल दी हर एक एसेट की आपने निकाल कर कर दी है। इम्पैक्ट का आप एनालिसिस कर चुके हो। उसके बाद आपने क्या है, low impact sorry high impact और लो प्रोबेबिलिटी सिचुएशंस भी आपने देख ली हैं और उसे डॉक्यूमेंट कर लिया है, अलग तरीके से उसे डॉक्यूमेंट कर लिया है। अब आप स्ट्रेटजीज तैयार करोगे, Information Risk Management की स्ट्रेटजीज तैयार करोगे। तो स्ट्रेटजी का मतलब क्या होता है? स्ट्रेटजी का मतलब ये होता है कि किस तरीके से आप रिस्क को मैनेज करोगे, उसके पीछे क्या स्ट्रेटजी होंगी। कई स्ट्रेटजी हो सकती हैं। पहला रिस्क अवॉइडेंस हो सकता है, दूसरा रिस्क मिटिगेशन या रिडक्शन होता है, रिस्क को रिड्यूस कर रहे हो। तीसरा रिस्क ट्रांसफ़र हो सकता है, रिस्क को आप ट्रांसफ़र करते हो इंश्योरेंस करके। चौथा रिस्क रिटेंशन या एक्सेप्टेंस होता है, रिस्क को एक्सेप्ट करते हो, उसके कॉन्सिक्वेंसेज एक्सेप्ट करते हो। आप कहते हो जी अगर ये हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, इसको तो चलता है, इतना तो रिस्क हम झेल ही लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना तो हम तैयार बैठे हैं, ये थ्रेट मटेरियलाइज हो जाए हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल पहलवान है, वो कहता है मुक्का मारो मेरे को और मुझे कोई दिक्कत नहीं है। वो क्यों दिक्कत नहीं है? क्योंकि वो रिस्क को एक्सेप्ट करता है। या बच्चा अगर आपको मारने आता है तो वो करता है। तो इसी तरीके से आप कहते हो जी मेरा घर तो जो है क्या कहते हैं पानी से बहुत दूर है, तो फ्लड आने की बहुत कम संभावना है। अगर फ्लड भी आएगा तो, या बारिश भी आएगी तो फ्लडिंग थोड़ी बहुत एरिया में होगी, तो ज़्यादा नहीं होगा, एक फुट पानी उससे ऊपर आ ही नहीं सकता, तो ये थोड़ा बहुत नुकसान होगा। तो इस रिस्क को मैं रिटेन रिटेन करता हूँ, एक्सेप्ट करता हूँ, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है, इसमें कुछ करेंगे तो वो कॉस्ट इफेक्टिवनेस वायलेट हो जाएगी। तो एक बार रिस्क आइडेंटिफाई किया, एसेस किया, अप्रोप्रिएट करेक्शंस आपको सिस्टम में करने पड़ते हैं। मतलब आपने रिस्क आइडेंटिफाई कर दिया, एसेस कर दिया, तो सिस्टम में अप्रोप्रिएट चेंजेस आपने कर लिए ताकि वो रिस्क मेटलाइज होने में आप, अगर मान लीजिए सपोज वनरेबिलिटीज़ हैं, वनरेबिलिटीज़ आपने आइडेंटिफाई की, तो आपने उन वनरेबिलिटी को एनालाइज किया, उनको डॉक्यूमेंट किया और Risk Management डिसीजन के लिए उन्हें रिकॉग्नाइज़ किया कि ये ये वनरेबिलिटीज़ हैं, ये ये लाइकलीहुड है। तो उसके बाद आपने ये देखा क्या क्या जो आपके क्या क्या थ्रेट्स हो सकते हैं और उस सारे रिस्क को आपने आइडेंटिफाई कर लिया, एसेस किया, ओवरऑल आइडेंटिफाई एसेस किया, थ्रेट्स को देखा, वनरेबिलिटी को देखा और लाइकलीहुड को देखा, एक साथ देखा और इम्पैक्ट देखा, तीनों को मल्टीप्लाई किया। वैल्यूएशन ऑफ एसेट, एसेट की क्या वैल्यू, दस लाख का एसेट है, पाँच लाख का एसेट है, तीन लाख का एसेट है, एक करोड़ का एसेट है, दो सौ करोड़ का एसेट है, उसे मल्टीप्लाई किया प्रोबेबिलिटी फैक्टर से और लाइकलीहुड सॉरी लाइकलीहुड फैक्टर से और प्रोबेबिलिटी ऑफ वनरेबिलिटी से। तो इन तीनों चीज़ को आपने एक बार मल्टीप्लाई किया तो आपको एक पर्सपेक्टिव मिल गया, एक डॉक्यूमेंटेशन डॉक्यूमेंटेड पर्सपेक्टिव मिल गया।
अब आप स्ट्रेटेजीज लागू कर रहे हो और सबसे पहली स्ट्रेटेजी और सबसे बेकार स्ट्रेटेजी और सबसे गंदी स्ट्रेटेजी रिस्क अवॉइडेंस होता है। इसका मतलब वो काम ही ना करो, यानी कि घर से बाहर कार लेकर ही ना निकलो, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। इसका मतलब ये है कि वो जो गेन्स होंगे वो रिस्क को एक्सेप्ट करने के लिए जो गेन्स हैं वो आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो। कहा जाता है नो रिस्क नो गेन, या बिल्ड अपॉन your gains, या calculated risk leads to uncalculable rewards. कई जगह पर कैलकुलेटेड रिस्क अगर लोगे तो बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड्स होते हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपकी कंपनी में इंटरनेट है और आपने कहा जी मैं इंटरनेट यूज़ ही नहीं करूँगा क्योंकि इससे वायरस आते हैं, ये आते हैं, चीज़ें आती हैं, मेरे को इंटरनेट यूज़ ही नहीं करना है। तो आपने क्या किया, जो इंटरनेट से यू या पब्लिक नेटवर्क से या ऑर्गेनाइजेशन की इंटरनल नेटवर्किंग से जो बेनिफिट हो रहा है वो बेनिफिट लेने से इनकार कर दिया। आपने रिस्क अवॉइडेंस किया। रिस्क अवॉइडेंस जब तक कि रिस्क को अवॉइड करना बहुत ही ज़रूरी ना हो तब तक रिस्क अवॉइडेंस बेवकूफ़ी है। कई जगह पर ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, ये लोग कौन करते हैं रिस्क अवॉइडेंस स्ट्रेटेजी, कौन अडॉप्ट करता है? हायर मैनेजमेंट, टॉप मैनेजमेंट में लोग बैठे होते हैं और वो लोग जो होते हैं वो इतने कैपेबल नहीं होते हैं, वो इनकॉम्पिटेंट होते हैं, वो कॉम्पिटेंट नहीं होते हैं, वो उस रिस्क को मैनेज नहीं करना चाहते हैं। ऑटोमेशन कई बार वो नहीं करना चाहते हैं। क्यों नहीं करना चाहते हैं? या तो वहाँ वेस्टेड इंटरेस्ट बैठा होता है या वो incompetent, bunch of incompetent people होता है, लोग जो होते हैं इनकॉम्पिटेंट होते हैं। तो चूंकि वो इनकॉम्पिटेंट पीपल हैं और वो उस रिस्क को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, उनके अंदर वो इनकॉम्पिटेंस है, तो वो रिस्क अवॉइडेंस करने की कोशिश करते हैं। तो क्या है, तो अगर इसे समराइज करें तो ये कहें risk avoidance is the worst strategy. Risk avoidance वहीं पर होना चाहिए जहां पर रिस्क को अवॉइड करना बहुत ज़रूरी हो, बहुत बड़ा नुकसान हो सकता हो। अदरवाइज अगर आपको कई मोस्ट ऑफ the cases में क्या होता है, calculated risk leads to uncalculable rewards. और कई जगह पर नो रिस्क नो गेन कहा गया है कि आपको गेन करने के लिए रिस्क लेना ही पड़ेगा। अगर घर से बाहर निकलोगे तो कार से निकलोगे तो कार में हो सकता है अगर एक लाख लोग कार से निकलें तो एक एक्सीडेंट में मर भी जाए। लेकिन आप जा रहे हो, आपने कहा जी मैं तो पैदल ही जाऊंगा और पेवमेंट में ही जाऊंगा, मुझे मरना नहीं है, तो आप उसके बेनिफिट्स नहीं उठा पाओगे। तो यानी कि आप वो एक्टिविटी नहीं करोगे जो जिसमें रिस्क हो, तो इससे पोटेंशियल गेन को आप फोरगो कर देते हो, आप उस छोटे मोटे रिस्क को भी एक्सेप्ट करने से मना कर देते हो जिससे कि गेन होगा। लेकिन अगर आप इंटरनेट पब्लिक नेटवर्क्स वगैरह में जाओगे, जैसे for example public networks internet में जाओगे तो वहाँ तो वायरस आएगा ही आएगा, तो वो रिस्क आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो रिस्क अवॉइडेंस सबसे बुरी स्ट्रेटेजी है, सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी है रिस्क मिटिगेशन और रिस्क रिडक्शन। और रिस्क मिटिगेशन और रिस्क रिडक्शन का मतलब ये है कि आप कंट्रोल्स लगा रहे हो, और कंट्रोल्स लगा के क्या कर रहे हो, I T infrastructure में कंट्रोल्स लगा के लॉस की या लाइकलीहुड ऑफ लॉस की, या तो लॉस हो रहा है या लॉस होने के जो चांसेस हैं, सीवियरिटी ऑफ लॉस के चांसेस को आप घटाने की कोशिश कर रहे हो। जैसे आप एक इफेक्टिव एंटीवायरस सॉल्यूशंस लगा रहे हो वायरस के लिए, ताकि टाइमली बेसिस पर अपडेट होता जाए, वायरस ना आ पाए। तो रिस्क अवॉइडेंस में तो क्या है, आप क्या कर रहे हो, आप कह रहे हो कि जी मुझे रिस्क ही नहीं चाहिए। और रिस्क मिटिगेशन और रिस्क रिडक्शन सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी है। उसमें क्या है, रिस्क को जनरली बेस्ट स्ट्रेटेजी है। कई केसेस में रिस्क अवॉइडेंस भी ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि रिस्क इतना ज़्यादा होगा कि अवॉइड करना ज़रूरी है। अगर मान लिया सपोज आपको बाहर की कंट्री में जाना है, तो आप क्या है कि हो सकता है अमेरिका चले जाओ घूमने, बहुत सारी कंट्री चले जाओ, लेकिन अफ़गानिस्तान जाना आज की डेट में आज की डेट में थोड़ा स्टेबल हो गया, इराक जाना या ऐसी कंट्री में जाना जहाँ लड़ाई हो रही है, वहाँ रिस्क अवॉइडेंस करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन risk avoidance least preferable strategy होनी चाहिए। लीस्ट वहाँ जब रिस्क इतना ज़्यादा हो जाए, जैसे कोई आदमी जा रहा है, अगर उसके मरने के chances one percent two percent भी हैं तो रिस्क अवॉइड कर लीजिए आप। मगर अगर कोई गाड़ी में जा रहे हो और वन और टू परसेंट चांसेस हैं, यानी सौ लोगों में से एक या दो आदमी मर जाते हैं, तो कई बार क्या होता है, राफ्टिंग है, जैसे राफ्टिंग में क्या होता है कि अगर एक लाख लोग राफ्टिंग कर रहे हैं तो उसमें एक आदमी मर जाता है, लोअर रिस्क है। कई लोग उसको अवॉइड करते हैं राफ्टिंग को, ठीक है, वो उनका जजमेंट है कि लाख में अगर दस लाख में एक आदमी मर रहा है, तब कई लोग हवाई जहाज़ में बैठने से अवॉइड करते हैं, क्योंकि दस लाख में से एक बार एक आदमी मर जाता है, उसमें एक्सीडेंट हो जाता है। दस लाख से भी कम डेटा है तो उसमें वो हो सकता है, लेकिन उसके जो पोटेंशियल गेन्स हैं वो आप फोरगो कर रहे हो। तो risk avoidance least preferred strategy होनी चाहिए, सबसे बेस्ट होती है रिस्क मिटिगेशन और रिस्क रिडक्शन। इसमें क्या होता है कि आप कंट्रोल्स को इम्प्लीमेंट करते हो और सीवियरिटी ऑफ लॉस या लाइकलीहुड ऑफ लॉस को कम करते हो। लाइकलीहुड जो हमने पहले पढ़ा उसको कम करते हो या सीवियरिटी उसको कम करते हो। इसके बाद होता है रिस्क ट्रांसफ़र। ट्रांसफ़र आप रिस्क को शेयर करना स्टार्ट करो, जैसे पार्टनर से शेयर कर रहे हो करोगे, इंश्योरेंस कवरेज ले रहे लोगे। जैसे कई कंपनीज होती हैं, विप्रो जैसी कंपनी होती है, वो हेजिंग करती है, वो सॉफ्टवेयर को एक्सपोर्ट करती है, उनको डॉलर्स में पैसा आता है, उस डॉलर्स को हेज करती हैं। कई बार क्या होता है, लॉस भी होता है, लेकिन उनको ये पता होता है कि इतना इतनी इतने इतने अमाउंट का डॉलर्स हमारे पास आएगा, तो वो हेजिंग करते हैं। वहाँ पर अपने रिस्क को थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र कर देते हैं, बोलते हैं जो डॉलर में फ्लक्चुएशन होगी वो हम रिस्क नहीं लेंगे। तो वहाँ पर वो क्या कर रहे हैं, रिस्क को ट्रांसफ़र कर रहे हैं थर्ड पार्टी को, वो थर्ड पार्टी उस रिस्क को लेती है। कई बार क्या होता है कि अगर आपके वहाँ कोई डिज़ास्टर होगा, हमने सेशंस में पढ़ा है कि कई टाइप के इंश्योरेंस होते हैं। तो आपके वहाँ डिज़ास्टर होगा तो लॉस को, जो आपका लॉस होगा जिसकी जिस डिज़ास्टर की वजह से या जिस प्रॉब्लम्स की वजह से आपके ऑर्गेनाइजेशन को अगर कोई लॉस हुआ है तो उसकी भरपाई इंश्योरेंस कंपनी करेगी। तीसरा है रिस्क रिटेंशन और एक्सेप्टेंस। अगर रिस्क कम है तो उसको आप एक्सेप्ट कर लो, रिटेन कर लेते हो। दूसरी बात ये होती है कि सारे रिस्क आइडेंटिफाइड नहीं हो सकते, अवॉइड नहीं हो सकते, ट्रांसफ़र नहीं हो सकते और कई रिस्क रिटेन हो जाते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट रिटेन हो जाते हैं। ये रेजिडुअल रिस्क कहलाते हैं। ये रेजिडुअल रिस्क को आप एक्सेप्ट करते हो। रिस्क रिटेंशन और रिस्क एक्सेप्टेंस का मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि आप फॉर्मली एक्नॉलेज करते हो ये रिस्क है। रेजिडुअल रिस्क में आपको पता नहीं होता कई बार, आ, लेकिन रिस्क जनरली आप एक्सेप्ट कर रहे हो, रिटेन कर रहे हो, तो इसका मतलब आप फॉर्मली एक्नॉलेज कर रहे हो ये रिस्क है और उसको मॉनिटर कर रहे हो। कई रिस्क होने के बावजूद उसको आप मॉनिटर जरूर करते हो। जैसे कल पहले क्या होता था कि सुनामी नहीं है, सुनामी के बारे में हमें पता नहीं था, तो आप उस रिस्क को एक्सेप्ट करते थे, लेकिन एक बार सुनामी आ गई, डिजास्टर आ गया, आपका परसेप्शन चेंज हो गया। तो रिस्क रिस्क रिटेंशन और एक्सेप्टेंस में कई बार क्या होता है, आप इमीडिएट एक्शन नहीं ले पाते हो, मतलब रिस्क को मिटिगेट अवॉइड नहीं कर पाते हो, क्योंकि उसके बारे में उतनी नॉलेज नहीं होती, जानकारी नहीं होती। कई और कई बार इम्पैक्ट हो जाता है, किसी जगह का इम्पैक्ट हो जाता है। जैसे फुजिकामा में न्यूक्लियर पावर प्लांट में सुनामी आ गई और उसने वहाँ डिज़ास्टर क्रिएट कर दिया। ऐसा डिज़ास्टर क्रिएट कर दिया कि कई बार लगा तो टोक्यो को खाली करना पड़ेगा वहाँ से न्यूक्लियर फॉल आउट की वजह से। तो यानी कि रिस्क रिटेंशन और रिस्क एक्सेप्टेंस में आप फॉर्मली एक्सेप्ट करते हो उस रिस्क को और फिर उसके बाद उसको मॉनिटर करने लगते हो कि ये रिस्क की मॉनिटरिंग करने लगते हो। लेकिन रिस्क होता है, आपको पता होता है ये रिस्क है और आप ये कहते हो छोटा मोटा रिस्क है, इसको तो करेंगे। कई बार क्या होता है कि इमीडिएट एक्शन नहीं ले पाते हो उस रिस्क को मैनेज करने के लिए, तो वहाँ पर भी आप मॉनिटरिंग करना स्टार्ट कर लेते हो उस रिस्क की। और कई केसेस में क्या होता है, रिस्क आइडेंटिफाई नहीं हो आइडेंटिफाई नहीं हो पाते हैं, अवॉइड नहीं हो पाते हैं, ट्रांसफ़र नहीं होते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट रिटेन हो जाते हैं, उसे रेजिडुअल रिस्क कहा जाता है। तो Risk Management क्या करेगा? Risk Management क्या करेगा? आइडेंटिफाई करेगा, सेलेक्ट करेगा और इम्प्लीमेंट करेगा उन कंट्रोल्स को जो रेजिडुअल एक्सपोजर को एक्सेप्टेबल लेवल तक ले जाएं। हमने ये पहले पढ़ा था कि हम मैनेजमेंट से पूछ लेंगे भैया तुम्हारा एक्सेप्टेबल लेवल क्या है, उस एक्सेप्टेबल लेवल के लिए हमें कंट्रोल्स लगाने हैं। तो यानी कि सबसे पहले हमने रिस्क सब चीज़ को आइडेंटिफाई किया था, फिर रिस्क असेसमेंट किया था। रिस्क असेसमेंट में हमने क्या किया था, थ्रेट सॉरी थ्रेट एनालिसिस के बाद रिस्क असेसमेंट आया था, यानी वन रिस्क असेसमेंट में हमने क्या किया था, वनरेबिलिटी और लाइकलीहुड देखा था, इंपैक्ट एनालिसिस किया था। अब हम क्या कर रहे हैं, Risk Management कर रहे हैं, Risk Management स्ट्रेटेजी को अपना रहे हैं। और Risk Management में चार मेजर कैटेगरीज हमने पढ़ी, रिस्क को अवॉइड करना है या मिटिगेट करना है या रिड्यूस करना है, मिटिगेशन और रिडक्शन सेम चीज़ है, ट्रांसफ़र करना है, या रिटेन और एक्सेप्ट करना है। यानी रिस्क को या तो अवॉइड कर दो, सबसे गंदी स्ट्रेटेजी, या रिस्क को मिटिगेट कर दो या रिड्यूस कर दो, कम कर दो, कंट्रोल्स लगाकर एक्सेप्टेबल लेवल पर ले आओ। मैनेजमेंट से पहले ही हम एक्सेप्टेबल और नॉन एक्सेप्टेबल लेवल पर कर चुके हैं, तो एक्सेप्टेबल तक ले आओ कंट्रोल्स लगा के, वो रिस्क मिटिगेशन और रिस्क रिडक्शन है। तीसरा है रिस्क ट्रांसफ़र कर दो, इंश्योरेंस कंपनी को बोलो कि भैया ये रिस्क हो सकता है, तुम इस रिस्क को, रिस्क, कई लोग होते हैं ज़्यादा रिस्की होते हैं, कई कंपनीज रिस्की रिस्क लेने के लिए तैयार होती हैं, बिजनेस होता है उनका रिस्क लेना दूसरे का, तो वो जो रिस्क है उनको लेना। जैसे आर्मी है, हमारे बॉर्डर में खड़ी है, हमारी सुरक्षा कर रही है, हमारा रिस्क ले रही है आर्मी, वो तैयार है, वो प्रोफेशनली, वहाँ लोग कहते हैं, जवान कहते हैं हम रिस्क लेंगे आपके बिहाफ पर। वो जो हिंदुस्तान की दस लाख आर्मी खड़ी है वो हमारे हमारे उसमें रिस्क, हमने अपना रिस्क आर्मी को ट्रांसफ़र कर दिया। इसी तरीके से कई बार क्या होता है, हम अपना रिस्क इंश्योरेंस कंपनी को ट्रांसफ़र कर देते हैं। अगर हमें कोई लॉस होगा तो इंश्योरेंस कंपनी उसको भरपाई करेगी। फाइनली रिस्क रिटेंशन और एक्सेप्टेंस, मतलब ये मौत तो एक दिन आनी ही आनी है, उसे एक्सेप्ट कर लो। मजाक में कह रहा हूँ, याद करने के लिए ये चीज़ सही रहेगी। तो रिस्क रिटेंशन और एक्सेप्टेंस में रिस्क को रिटेन करते हो और एक्सेप्ट करते हो, क्योंकि उस रिस्क का कुछ नहीं कर सकते। एक मोहल्ले में आप रहते हो, एक दादा रह रहा होता है, हाथ जोड़ के आप जा रहे होते हो क्योंकि वो रिस्क है, लेकिन आप उससे पंगा भी नहीं लेते हो और चुपचाप जा रहे होते हो। आप उसको देख रहे होते हो, मॉनिटर कर रहे होते हो, कहीं इसकी नज़र मेरी तरफ ना घूम जाए। यही चीज़ होती है रिस्क रिटेंशन और एक्सेप्टेंस में। आप फॉर्मली एक्नॉलेज करते हो कि ये रिस्क है और उसको मॉनिटर करते रहते हो, लेकिन उसका कुछ कर नहीं सकते, बाय डिफ़ॉल्ट वो नहीं हो सकते। Most of the cases organisation में ये होता है कि ऑर्गेनाइजेशन की हैसियत से बाहर होता है। जैसे फॉर एग्जांपल पॉलिटिकल रिस्क होते हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन की हैसियत से बाहर होते हैं, वहाँ पर उन रिस्क को रिटेन करते हो, एक्सेप्ट करते हो। और कई केसेस में ऑर्गेनाइजेशन कहता है इतने छोटा रिस्क है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बाय डिफ़ॉल्ट उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर कोई चीज़ है, वो कोई आपका इंस्ट्रूमेंट है, चार पाँच हज़ार रुपये का इंस्ट्रूमेंट है और वो ख़राब हो जाता है और उससे पूरा दूसरा सिस्टम में कोई रुकावट।